नमस्कार, मैं विपुल सिंह स्वागत करता हूं आप सभी स्टूडेंट्स का हमारे इस YouTube channel CHS JNV Study Capital पर। CHS BHU 2024 आज के इस वीडियो में जो आपकी तीन महीने के बाद परीक्षा होने वाली है सीएचएस एंट्रेंस एग्जाम की, उसके लिए एक हार्ड चैलेंज मैं आप सभी को देने वाला हूं। जी बिल्कुल, आपके सीएचएस में पढ़ने के सपने जरूर सच हो सकते हैं, पूरे हो सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। आज के इस वीडियो में मैं आपसे कुछ बातें करूंगा जो आपको पढ़ने के लिए जगाएगा, कुछ ऐसी बातें करूंगा जो आप अगर बैठे भी होंगे तो उठ करके आपको आपके पढ़ाई के टेबल तक पहुंचा देगा। इसलिए ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा। और वीडियो की शुरुआत करने से पहले सिर्फ एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर CHS JNV Study Capital पर पहली बार विजिट कर रहे होंगे, हमारे इस यूट्यूब चैनल का कोई पहला वीडियो देख रहे होंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन प्रेस करिएगा सीएचएस की बेहतरीन तैयारी के लिए, सीएचएस के बेहतरीन गाइडेंस के लिए और सीएचएस जेएनवी की हर एक प्रकार की अपडेट के लिए। तो बात करते हैं कुछ पॉइंट्स पर, कुछ आपके हार्ड चैलेंज पर। तो सबसे पहला जो हमारे सामने कुछ पॉइंट बनता है, फिर मैं सेकंड पेज पर चलूंगा, लेकिन सबसे पहले पहले पेज पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पर हम डिस्कशन करते हैं। व्हाट इज योर गोल, यानी अगर आप सीएचएस का फॉर्म भरने वाले हैं कि सर मुझे सीएचएस में जाना है, आप यूट्यूब चैनल्स पर विजिट कर रहे हैं, तो क्या आपका गोल है सीएचएस? क्या आप सीएचएस में वास्तव में पढ़ना, पढ़ने जाना चाहते हैं? तो अगर आपने वो गोल बना लिया, यानी सबसे जो आपका प्रमुख गोल हो जाना चाहिए कि अगर मैं क्लास एट्थ में हूं तो मुझे नाइन्थ में सीएचएस में पहुंचना है, क्लास टेंथ में हूं तो मुझे क्लास इलेवेंथ में सीएचएस में पहुंचना है, तो आपका गोल फिक्स हो जाना चाहिए। वो क्या होना चाहिए? वो सीएचएस का एंट्रेंस एग्जाम हो जाना चाहिए। यानी इस आगे आने वाले तीन महीने में आपको सिर्फ किसके लिए काम करना है, तो अपनी छोटी मोटी परीक्षाओं को साथ में लेके चलते हुए सीएचएस एंट्रेंस एग्जाम के लिए वर्क करना है। अब अगला सवाल यह बनता है कि क्या मैं सीएचएस में एडमिशन के लायक हूं या नहीं हूं? तो कौन लायक है सीएचएस के एडमिशन के और कौन लायक नहीं है, इसका डिसीजन सिर्फ एक चीज करता है, वो आपकी मेहनत करती है। इसमें ऐसा नहीं है कि कोई ऐसा आएगा जो पांच दिन में पढ़ के और टॉप कर जाएगा सीएचएस के एंट्रेंस एग्जाम में और सीएचएस में एडमिशन ले लेगा। वो व्यक्ति हो सकता है जो पिछले कई सालों से मेहनत कर रहा है, वो स्टूडेंट हो सकता है जो हर साल अपने स्कूल में अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है, वो सीएचएस में अच्छा मार्क्स ला सकता है, सीएचएस में एडमिशन ले सकता है। या फिर वो बच्चा अच्छा एडमिशन ले सकता है सीएचएस में जो आगे आने वाले इस तीन महीनों में अपने टारगेट को, अपने गोल को फिक्स कर लिया है और सीएचएस के पैटर्न पर पढ़ाई कर रहा है, सीएचएस के टाइम टेबल पर पढ़ाई कर रहा है, उसके लिए जी जान से मेहनत कर रहा है, चाहे वो कोचिंग इंस्टीट्यूट के साथ मेहनत कर रहा है, अपनी किताबों के साथ मेहनत कर रहा है, अपना समय सीएचएस एंट्रेंस एग्जाम के लिए वो दे रहा है, खेल कूद के साथ अपनी पढ़ाई में अगर वो लगा हुआ है तो वो सीएचएस एंट्रेंस एग्जाम के लिए लायक है और उस एडमिशन के लायक है। अब क्या कैसे हमें पढ़ना चाहिए? क्या हम जो आसान चीजें हैं सिर्फ वही पढ़ लें, क्या जो मॉडरेट चीजें हैं सिर्फ वही पढ़ लें, या सिर्फ कठिन जो है वही पढ़ लें? ये सवाल हमारे मन में बहुत बार आता है। तो अगर हमारे मन में ऐसा सवाल आ रहा है कि जो आसान है, जनरली लोग यही सोचते हैं कि मैं किसी एंट्रेंस एग्जाम के लिए पढ़ रहा हूं तो कठिन वाला पढ़ लेता हूं, आसान और मीडियम वाला तो हमको आता ही है। अगर इस सोच के आप इस सोच के साथ आप चलेंगे तो आप सीएचएस एंट्रेंस एग्जाम में फेल हो सकते हैं।
फेल होने का मतलब यह है कि आप पासिंग मार्क्स जरूर पा जाएंगे, लेकिन आप एडमिशन नहीं पा सकते। एडमिशन पाने के लिए आपके हर प्रकार के क्वेश्चंस तैयार होने चाहिए, आसान क्वेश्चन पर भी पूरी कमांड होनी चाहिए, उसमें गलती की कोई संभावना नहीं होनी चाहिए, मीडियम क्वेश्चन में भी गलती की कोई संभावना नहीं होनी चाहिए, और किसी भी कठिन क्वेश्चन पर भी आपकी पूरी पकड़ होनी चाहिए ताकि आप उसको एंड तक उसका सही सॉल्यूशन लेकर के आ सके, सही आंसर लेकर के आ सके। यानी कंप्लीट तैयारी आपको करनी है, पूरा का पूरा जितना आपके सिलेबस में सीएचएस एंट्रेंस के है कंप्लीट इस आगे आने वाले 3 महीने में आपको पढ़ना है, चाहे रिवीजन करना है, चाहे शुरुआत करनी है, चाहे जिस तरीके से भी आपको करना है, वो आगे मैं डिस्कस करूंगा। Make a proper time table for CHS entrance at least 4 hours per day. कम से कम सीएचएस एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए आपका 4 घंटा डेडिकेटेड होना चाहिए। अब हो सकता है किसी को ये 4 घंटा बहुत कम लग जाए जो बहुत ज्यादा पढ़ता होगा, और हो सकता है किसी को जो आधा घंटा भी ना पढ़ता उसको लगे कि सर 4 घंटा तो बहुत है, इतना पढ़ के कौन एंट्रेंस एग्जाम निकालेगा। आपके पास कुल मिलाकर के 24 घंटे हैं, और ज्यादा से ज्यादा आपके स्कूल के आने जाने और स्कूल में टाइम स्पेंड करने का जो टाइम होता है अधिक से अधिक 8 घंटे होता है, और ज्यादा से ज्यादा आप 8 घंटे सोते होंगे। फिर भी 8 8 16, अगर आप 4 घंटे अपने इस सीएचएस एंट्रेंस एग्जाम की पढ़ाई के लिए सिर्फ इसके लिए निकाल लेंगे, सेल्फ स्टडी और हम लोगों के द्वारा जो आपको पढ़ाया जाएगा इसके लिए निकाल लेंगे, फिर भी आपके पास खेलने कूदने के लिए 4 घंटे का समय और बाकी कार्य के लिए आपके पास दिन में 4 घंटे का समय बच जाएगा, और वो बहुत एनफ होता है। इसलिए टारगेट करिएगा कि एटलीस्ट 4 आवर्स आपका घर पे पढ़ाई, चाहे वो मोबाइल के माध्यम से, चाहे वो सेल्फ स्टडी के माध्यम से, दो-दो घंटे का शेड्यूल बना के होना चाहिए, लेकिन इतना मिनिमम होना चाहिए। अगर इससे कम में अगर आप चाहते हैं कि मेरा हो जाए तो फिर हो सकता है, अगर इक्का दुक्का परसेंट लोग होते हैं ऐसा होता है, लेकिन मैं तो भाई मेहनत को सलाम करता हूं और जो मेहनत करके आगे बढ़ता है उसको मैं सलामी ठोकना ज्यादा उचित समझता हूं। अगले नंबर पर बात करते हैं कि your hard challenge for next 90 days. जैसा कि मैंने थंबनेल पर कहा है कि आपका 90 दिन का हार्ड चैलेंज मैं शुरू करा रहा हूं और आगे आने वाले 2 से 3 दिन के अंदर आपको यह हार्ड चैलेंज शुरू कर देना है। तो 90 दिन का काउंटडाउन आपको अब आज से शुरू करना है, कल से शुरू करना है, परसों से शुरू करना है, वो आप पर डिपेंड करता है। लेकिन अगर परसों के बाद अगर आपको ये लगता है कि मैं मार्च में अपना काउंटडाउन शुरू करूंगा तो आपके लिए समस्या हो सकती है। तो आपका काउंटडाउन शुरू होना हो जाना चाहिए। अब हु विल हेल्प यू, यानी आपको हेल्प कैसे मिलेगी, कैसे तैयारी करेंगे, क्या प्रोसीजर होना चाहिए, किस तरीके से हमें तैयारी करनी है, तो इस पर हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो आपका टेक्स्ट बुक, आपके टेक्स्ट बुक से बड़ा आपका कोई भी साथी नहीं है, क्योंकि आपके टेक्स्ट बुक में जो चीजें दी हुई हैं, बशर्ते यह है कि एंट्रेंस एग्जाम का पेपर आप देखे रहे, जो जिसका डिस्कशन मैं अगले पॉइंट में करने जा रहा हूं। आपके टेक्स्ट बुक से बड़ा आपका कोई साथी नहीं है, शुरुआत आपको वहीं से करनी है और रिवीजन में भी आपको कहीं ना कहीं अपने टेक्स्ट बुक का सहारा जरूर लेना है। पढ़ने की आदत नहीं छोड़नी है, सिर्फ वीडियो लेक्चर्स के भरोसे जो है नहीं रहना। ऐसा नहीं है कि सिर्फ वीडियो लेक्चर देखा और मैं उसी से रहूँगा। आपका टेक्स्ट बुक, आपका नोट्स आपके पास होना चाहिए और आपका पर्सनल बनाया हुआ नोट्स होना चाहिए। अगर आप वीडियो लेक्चर हमारे क्लासेस का देख रहे हैं तो वहाँ से आपके नोट्स आपके कॉपी पर होना चाहिए, आपको वहाँ से पढ़ाई करनी है। सीएचएस का पीवाईक्यू आपको समझना चाहिए। अगर आप अपने हमारे कोर्स से पढ़ेंगे, हमारे लेक्चर से पढ़ेंगे और अपने नोट्स से, यानी हमारे बताए गए जिस तरीके से पढ़ाया जाएगा उस नोट से, तो आपको फिर वहाँ पर पैटर्न समझ में आएगा। लेकिन अगर आप टेक्स्ट बुक से पढ़ रहे हैं या फिर टेक्स्ट बुक का सहारा ले रहे हैं, जैसा कि मैंने कहा बहुत जरूरी है टेक्स्ट बुक का सहारा लेना, तो उसके लिए आप सीएचएस की पीवाईक्यू जो कि हमारे CHS JNV capital app पर उपलब्ध है, वहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा। उसके माध्यम से आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं और इस टेक्स्ट बुक में से आपको क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें सीएचएस एंट्रेंस एग्जाम के लिए पढ़नी है, चाहे वो क्लास नाइन्थ हो या फिर क्लास इलेवेंथ हो। हम लोग आपकी हेल्प करेंगे। वी कौन? CHS JNV Study Capital की पूरी टीम आपको हेल्प करेगी आगे आने वाले तीन महीनों के लिए। और मैं बता दूँ कि CHS JNV Study Capital के कोर्सेज ऑलरेडी रनिंग है आपके सितंबर अक्टूबर से ही। लगभग आपका कंप्लीट सिलेबस आपको ऐप में कंप्लीट कराया जा रहा है और अगर आप जुड़ेंगे तो आपको पूरा का पूरा सिलेबस एक साथ पढ़ने को मिल जाएगा और लाइव क्लासेस भी आपको मिल जाएँगे। लेकिन इसके साथ में ही जितने भी स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़ेंगे, 16 जनवरी से Study Capital की टीम का हार्ड चैलेंज शुरू होगा, यानी आपके साथ अब हमारी टीम का हार्ड चैलेंज भी स्टार्ट हो जाएगा। मैं इसलिए आपको कह दिया हूँ क्योंकि पहले मैंने आपसे शुरुआत करा रहा हूँ कि पहले आप शुरू कर दें अपनी हार्ड चैलेंज की मेहनत को, फिर 10 दिन के बाद से हमारे हार्ड चैलेंज का समय शुरू होगा और फिर हम आपके साथ जुड़ेंगे और उस जज्बात के साथ, उस जुनून के साथ तैयारी आपके साथ करेंगे, मिलकर किया जाएगा तैयारी। और उसके लिए आपको CHS JNV Capital के जो कोर्सेज है उसमें जुड़ जाना होगा। जुड़ जाइएगा बेस्ट ऑफर्स के साथ, बहुत मिनिमम प्राइस में हर एक कम्युनिटी का स्टूडेंट जो है जुड़ सकता है, यानी ऐसा कोई फीस नहीं है कि उसको कोई अफोर्ड करने में बहुत दिक्कत है। जिस तरीके का कोर्स है उसके मामले में फीस बहुत ही मिनिमम है। सेकंड पर बात करते हैं, आपका टाइम टेबल आपको हेल्प करेगा। आपके पास आपका प्रॉपर टाइम टेबल होना चाहिए। आज प्रयास करिएगा आजकल में टाइम टेबल बनाने का। अगर टाइम टेबल बन जाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं बन पाएगा कमेंट बॉक्स में पूछिएगा कि सर एक टाइम टेबल हमें दीजिए CHS JNV CHS entrance exam की तैयारी के लिए, मैं आपको प्रॉपर टाइम टेबल बता के दूँगा कि इस चार घंटे को किस तरीके से आपको डिवाइड करना है अपनी तैयारी के लिए। Division of your weekly time table, लगभग एक बट्टे पाँच के यानी वन बाई फिफ्थ में आपको डिवाइड करना है अपने टाइम टेबल को। ये मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ जैसे खासकर आपको CHS 9th का जो सिलेबस देखने को मिलता है, अब 20 क्वेश्चन हिंदी आएगा, 20 इंग्लिश आएगा, 20 सोशल साइंस आएगा, 20 मैथ्स, 20 साइंस, इस तरीके से आपका पेपर डिवाइड होता है। तो आपके जो टाइम टेबल है, मैंने चार घंटे का समय दिया हुआ है, तो हर सब्जेक्ट आप एक दिन में एक एक घंटा नहीं पढ़ सकते। तो आपका जो टाइम टेबल है उसका वीकली डिवीजन आप बना लीजिए कि किस दिन कौन सा सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं और उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करिए। और साथ में आपके टाइम टेबल में आपका टारगेट भी होना चाहिए कि इस हफ्ते में मैं ये कंप्लीट कर लूँगा, इस हफ्ते में मैं ये कंप्लीट कर लूँगा। अगर इस तरीके को आप अपनाएँगे, जितनी बातें मैंने कही हैं अगर इन बातों का अमल करेंगे तो आप जरूर सीएचएस एंट्रेंस एग्जाम हो या फिर कोई भी इस तरीके का एंट्रेंस एग्जाम हो, आपको उसमें हेल्प मिलेगी और आप बेहतर पोजीशन पर होंगे।
तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में अपने व्यूज जरूर बताइएगा। अब बात करते हैं तीन जरूरी स्टेप्स पर हमारे लिए, हमारे साथ। अगर हमारे साथ जुड़ना है, थ्री स्टेप्स विद अस, तो सबसे पहला स्टेप तो है सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, क्योंकि सारी अपडेट्स के लिए, हर प्रकार की सही जानकारी के लिए, प्रॉपर गाइडेंस के लिए, पीवाईक्यूज के फ्री सॉल्यूशन के लिए यूट्यूब चैनल पर सब कुछ आपको फ्री मिलेगा। पिछले साल की क्लासेस भी प्लेलिस्ट में जाकर के आप देख सकते हैं। तैयारियों के लिए आपको प्ले स्टोर पर जाना होगा या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिलेगा, C H S J N V Capital हमारे एंड्रॉइड ऐप का लिंक, वहां से ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, अपने फोन, फोन नंबर के साथ, अपने नाम के साथ लॉगिन करिएगा। सीएचएस की जेएनवी की क्लासेस उसमें दिखेंगी। जिस भी कोर्स को ज्वाइन करना होगा, नाइन्थ का है कि इलेवेंथ का है, उस पर क्लिक करिएगा, टैप करिएगा, या फिर सिक्स्थ के होंगे तो उसके लिए भी आप टैप करके वहां से कोर्स को ज्वाइन कर लीजिएगा। कोर्स ज्वाइन करने के बाद आपकी क्लासेस जो आपकी मिल रही है वो आपको प्रॉपर मिलने लगेंगी। सोलह जनवरी से जो हार्ड चैलेंज शुरू हो रहा है उससे पहले आप कोर्स के साथ जुड़ जाइएगा, बहुत मजा आएगा आपको और क्लासेस करने में और तैयारी करने में। <coughs> अधिक जानकारी के लिए और कोर्स में जुड़ने के बाद या फिर कोर्स में जुड़ने से पहले भी हमारे WhatsApp पर मैसेज ड्रॉप कर दीजिएगा, ताकि एक दो दिन के अंदर हमारी टीम आपका नंबर सेव करती रहेगी। कोई भी जरूरी अपडेट आएगी तो हम आपको अपडेट करेंगे। WhatsApp का नंबर नोट कर लीजिए, seven three double five double three nine one nine seven. तो ये अपडेट रही Study Capital की तरफ से, ये किस तरीके से आपको घर बैठे तैयारी करना है और क्या स्ट्रेटजी होना चाहिए। ऑफलाइन क्लासेस भी हमारी चलती हैं वाराणसी में, लंका पर, तो उसका कॉन्टैक्ट नंबर नीचे आपको शो कर रहा होगा, nine five zero double six double two triple one. तो हमारे लंका के ब्रांच Study Capital पर आप पहुंच सकते हैं, वहां पर भी विजिट कर सकते हैं ऑफलाइन क्लासेस के लिए। अधिक जानकारी के लिए हमें संपर्क करिएगा। इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।